मूंग दाल का पापड़ तो आपने कई बार खाया होगा, लेकिन क्या कभी आपने मूंग दाल पापड़ का ये कुरकुरा और टेस्टी सा नाश्ता बनाया है? तो चलिए आप सबके साथ शेयर करती हूँ रेसिपी। पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। तो यहाँ पर नाश्ते की शुरुआत करेंगे हम पैन उठाकर। पैन में थोड़ा सा तेल लेंगे, तेल को अच्छे से गर्म करेंगे। फिर उसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी सौंफ, थोड़ा सा जीरा और थोड़ी सी हींग। इन सभी चीज़ों को अच्छे से तेल के साथ भूनेंगे। यहाँ पर थोड़ा सा मैंने अदरक का टुकड़ा ग्रेट करके लिया है, एक हरी मिर्ची ले ली है और इन सभी चीज़ों को अच्छे से तेल में भून लिया है। आज की जो नाश्ते की रेसिपी है एकदम यूनिक है, एक बार बनाकर ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मैं गारंटी लेती हूँ आपको बहुत अच्छी लगेगी। तो यहाँ पर एक महीन प्याज लिया है मैंने कट करके, उसको भी डाल दिया है। प्याज को भी हम तेल में भून लेंगे और जैसे ही प्याज 80 परसेंट भून जाएगा तो हम यहाँ पर डाल देंगे उबला हुआ आलू। मैंने यहाँ पर आलू को मैश करके लिया है और साथ में थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर डाली है और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लिया है। मूंग दाल पापड़ में नमक होता है, इसलिए नमक आप थोड़ा सा ध्यान देते हुए डालें। अब यहाँ पर मैंने डाला है ढेर सारा हरा धनिया और यहाँ पर हमें स्टफिंग को अच्छे से भूनकर तैयार कर लेना है। खटास के लिए मैंने आधे नींबू का रस लिया है। आप अमचूर पाउडर या फिर चाट मसाला ले सकते हैं या फिर नींबू का रस ही डाल सकते हैं। और यहाँ पर स्टफिंग से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो हमारी स्टफिंग रेडी हो गई है। इसको ठंडा करने के लिए हम यहाँ एक प्लेट में डालकर रख देंगे ताकि ये थोड़ी सी ठंडी हो जाए। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक बाउल लेंगे और बाउल में डालेंगे तीन से चार चम्मच बेसन। बेसन में थोड़ा सा मिर्ची पाउडर डाल दीजिए, थोड़ा सा नमक डाल दीजिए। मैं फिर से आपसे कहूँगी नमक थोड़ा सा ध्यान रखते हुए डालिएगा। यहाँ पर मैंने थोड़ी सी हल्दी डाली है और दो चम्मच डाल दिया है ऑयल। और अब हम यहाँ पर एक पतला सा घोल बनाकर तैयार करेंगे। तो ये देखिए घोल यहाँ पर रेडी है और घोल पतला ही रखना है, गाढ़ा नहीं रखना है। अब यहाँ मैंने एक बाट वाली थाली ले ली है और थाली में हम डालेंगे ठंडा पानी। तो ठंडा पानी डाल दीजिए और उसके बाद उठाइए मूंग दाल पापड़। पापड़ को हमें पानी में डिप करना है, लेकिन सावधानी पूर्वक बस एक बार उठाइए और दोबारा से पलटकर दूसरी बार उठाकर डाल दीजिए। उसके बाद किचन टावल पर, जो साफ़ सुथरी आपके पास किचन टावल हो, आप उस पर इस पापड़ को डाल दीजिए और इसका जो एक्स्ट्रा पानी है उसे सूख जाने दीजिए। पापड़ हमें ताज़ा ही लेना है, जो ताज़े और फ्रेश पापड़ होते हैं उसकी ये रेसिपी ज़्यादा अच्छी बनती है। बासी पापड़ होगा तो टूट जाएगा। और दूसरी चीज़ मैं आपसे एक चीज़ और शेयर कर दूं कि ज़्यादा देर इस पापड़ को पानी में डालकर नहीं रखना है, क्योंकि मूंग दाल पापड़ काफ़ी सॉफ्ट होता है। अब जो हमने स्टफिंग बनाई हुई थी उसको रख देंगे। आप यहाँ पर पनीर, चीज़ जो भी आपको पसंद हो आप वो डाल सकते हैं। और चलिए यहाँ पर हम बना रहे हैं रोल।
जैसे कि मार्केट में जो मतलब रोल मिलता है, वेजिटेबल रोल वगैरह, उसको पैक किया जाता है, सेम उसी तरह से इसको हमें पैक करना है। और ये देखिए फटाफट से पैक हो गया है। आपको ये जो प्रोसीजर है बहुत जल्दी करना है, क्योंकि अगर ज़्यादा टाइम हो गया तो मूंग दाल पापड़ टूट जाएगा। और इसे कम देर पानी में डिप करके रखना है। पानी को फटाफट से हमें टावल पर पोंछ देना है। जैसे ही आप पापड़ डालेंगे वो सॉफ्ट हो जाएगा, प्लेट में डालेंगे पानी में और बस उसके बाद आप इसको इस तरह से कर दीजिए। तो यहाँ पर मैंने एक इस तरह से तीली ली है और इसको टक कर दिया है ताकि ये चिपक जाए। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया एकदम परफेक्ट मूंग दाल पापड़ का रोल बनकर तैयार हो गया है। इसी तरह से एक और मैं आपको दिखा देती हूँ और उसके बाद फिर मैं सारे के सारे तैयार कर लूँगी। तो यहाँ पर हमें दोनों तरफ से पानी में इसको डिप करना है और फटाफट से निकाल कर प्लेट में, सॉरी टावल में इस तरह से रख देना है ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा पानी है वो सूख जाए। ये देखिए बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाता है। और बस स्टफिंग रखेंगे और मैं आपको दिखा देती हूँ, दोबारा ध्यान से देखिएगा कि किस तरह से हमें रोल बनाकर तैयार करना है। दोनों पार्ट को उठाकर हमें इस तरह से, ये देखिए इस तरह से पलट दीजिए और इस साइड से पलट दीजिए और बस फटाफट से इसको रोल कर दीजिए क्योंकि ये बहुत जल्दी टूट जाता है। और ये देखिए बन गया ना। आप ये नाश्ता जिसको भी खिलाएंगे ना वो एक बार आपसे पूछेगा ज़रूर कि आपने ये कैसे बनाकर तैयार किया है, किस चीज़ की सीट बनाई है। बहुत ही टेस्टी नाश्ता लगता है। तो चलिए मैंने यहाँ पर दो आपको दिखा दिए हैं, बाकी के मैं तैयार कर लेती हूँ। सारे रोल मेरे मूंग दाल पापड़ के तैयार हो गए हैं। यहाँ पर हमें तेल अच्छा गर्म चाहिए होता है, जैसे कि हम भटूरे वगैरह के लिए तेल इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि मूंग दाल पापड़ काफ़ी हल्का होता है और जैसे ही आप तेल में डालेंगे ये फटाफट से भुन जाता है। तो यहाँ पर ये देखिए बेसन का घोल कितना पतला है। बेसन के घोल में हमें डिप करना है और गरम तेल में इसको हमें डाल देना है। तो इस बारिश ये मूंग दाल पापड़ के टेस्टी से रोल बनाकर ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और रेसिपी को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो यहाँ पर गरम तेल में डालकर इनको हमें फटाफट से तल लेना है। बहुत जल्दी ये क्रंची हो जाते हैं और अंदर तक पक भी जाते हैं। ऐसा नहीं है कि जो अंदर का पार्ट है वो पकेगा नहीं, ये बहुत जल्दी पक जाते हैं, खाने में बहुत अच्छे लगते हैं। आप किटी पार्टी के लिए बना सकते हैं, बच्चों की बर्थडे पार्टी के लिए बना सकते हैं। बस आलू उबले होने चाहिए। आपके घर अगर कोई मेहमान आ जाए तो आप उसे भी बनाकर ये टेस्टी से मूंग दाल के रोल खिला सकते हैं। तो बस ये फटाफट से तल गए हैं और इनको हम प्लेट में निकाल लेंगे।
बहुत जल्दी क्रंची हो जाते हैं, खाने में बहुत अच्छे लगते हैं, ऊपर से क्रंची होते हैं और अंदर स्टफिंग आप अपनी मनचाही बनाकर डाल सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। ढेर सारी सिर्फ वेजिटेबल के साथ बना सकते हैं या पनीर चीज़ की बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने सारे के सारे रोल इस तरह से तलकर तैयार कर लिए हैं। प्लीज़ गाइस, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। और ये अभी बहुत गर्म है, ऊपर का तो क्रंच के साथ टूट गया है, नीचे सॉफ्ट रहता है। तो ये देखिए लेयर के साथ यहाँ पर ये परफेक्ट बनकर तैयार हुआ है और ये टेस्टी सा रोल है। आप एक बार इसको बनाकर ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत यम्मी रेसिपी है। और फिर मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये टेस्टी और यम्मी सा नाश्ता कैसा लगा। ये देखिए, तो मैंने तो एक बाइट टेस्ट भी कर ली है, बाकी का लेकर बच्चों के साथ चलते हैं बच्चों के पास और इन्जॉय कीजिए ये टेस्टी सी रेसिपी। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे इसलिए बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। इन्जॉय कीजिए।